India vs Pakistan का मुकाबला खेला जाएगा 10 तारीख को। एक बार फिर से एशिया कप में सुपर फोर में इंडिया और पाकिस्तान एक दूसरे के सामने होंगी। इससे पहले आपको बता दें कि दो तारीख को वो एक मुकाबला खेला गया था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, लेकिन वो मैच बारिश की वजह से रद्द हो गया था और उसका नतीजा नहीं निकल पाया था। लेकिन अब सुपर फोर में दोनों ही टीमें सुपर फोर स्टेज में आमने सामने होंगी। बहुत ही ज़्यादा लोग एक्साइटेड हैं इस मुकाबले के लिए। और इस मुकाबले से पहले पाकिस्तान के कप्तान Babar Azam ने एक स्टेटमेंट दी है और उस स्टेटमेंट में इंडिया को एक तरह से उन्होंने चेतावनी दे डाली है। Babar Azam ने कहा है कि हम 100% तैयार हैं इंडिया को फेस करने के लिए। तो चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि Babar Azam ने अपनी स्टेटमेंट में क्या कुछ कहा है टीम इंडिया को लेकर। हम बड़े मैचों के लिए हमेशा तैयार हैं, हम भारत के खिलाफ अगले मैच में अपना 100% देंगे। तो यहाँ पर Babar Azam ने अपनी इंटेंशन बिल्कुल क्लियर कर दी है कि वो और उनकी कंपनी बिल्कुल पूरी तरह से तैयार है। शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह और हारिस रऊफ, ये तीन की तिकड़ी है, ये सारे ही बल्लेबाजों पे भारी पड़ते हुए दिखाई दिए हैं। अभी तक एशिया कप में देखा जाए तो एशिया कप में 2023 में हारिस रऊफ के नाम सबसे ज़्यादा विकेट है, नौ विकेट। उसके बाद से दूसरे तीसरे नंबर पर नसीम शाह और शाहीन शाह अफरीदी हैं सात सात विकेट के साथ। तो ये जो तीन की तिकड़ी है ये सारे ही टीमों के बल्लेबाजों पर बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ी है। चाहे आप नेपाल के साथ मैच लीजिए, चाहे इंडिया के साथ मैच ले लीजिए या फिर बांग्लादेश के साथ पाकिस्तान का मैच ले लीजिए, तीनों में ही तीनों ही इनके जो पेसर्स हैं वो चले हैं। आपको बता दें कि हारिस रऊफ और शाहीन शाह अफरीदी और नसीम शाह बहुत ही ज़्यादा खतरनाक साबित हो रहे हैं और टीम इंडिया पे भी भारी पड़े थे। आपको बता दें कि ये तीन पेसर मिलकर टीम इंडिया को ऑल आउट कर दिए थे पचास ओवर कंप्लीट होने से पहले ही, और इंडिया के टॉप ऑर्डर को बहुत ही ज़्यादा संभल के रहना पड़ेगा इस तीन की तिकड़ी से। आपको बता दें कि शुभमन गिल, विराट कोहली और रोहित शर्मा तो क्लीन बोल्ड हो गए थे इन तीनों पेसर्स के सामने। ईशान किशन भी आउट हो गए थे, हार्दिक पांड्या भी आउट हो गए थे। तो जो दो तारीख को मुकाबला खेला गया था उसमें हमें पाकिस्तान की बल्लेबाजी तो देखने को नहीं मिली और इंडिया की गेंदबाजी भी देखने को नहीं मिली, लेकिन कुछ लोगों का मानना था कि अगर उस दिन मैच होता तो इंडिया का हारना 60% तक तय था और वहीं 60% चांसेस जो थे वो जीतने के पाकिस्तान के थे और इंडिया के जीतने के चांसेस 40% थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान जो है वो भारी पड़ती इंडिया पर नजर आई थी। लेकिन अब जो 10 तारीख को मुकाबला होगा उसमें देखना होगा कि टीम इंडिया किस माइंडसेट से उतरती है मैदान में, किस स्ट्रेटजी के साथ उतरती है मैदान में। देखा जाए तो बहुत सारी प्रैक्टिस के जो वीडियोस हैं टीम इंडिया के प्लेयर्स के वायरल हो रहे हैं। शुभमन गिल भी नेट्स में प्रैक्टिस कर रहे थे, उन्होंने भी स्टोरी शेयर करी थी कि एल राहुल की प्रैक्टिस सेशन बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। देखना होगा कि जो इंडिया और पाकिस्तान का मैच है उसमें के एल राहुल खेलते हैं या फिर नहीं खेलते हैं। बाकी जसप्रीत बुमराह भी टीम इंडिया से जुड़ चुके हैं। बाकी आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है इंडिया और पाकिस्तान के मैच के लिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।